Welcome back friend, मैं MIRZAFAIZANBEG और आज हम बात करेंगे कि हाँ Q S A R, Q S R होता क्या है, ठीक है, क्या इसका रोल है, कहाँ पर इसका यूटिलाइजेशन है, ठीक है। तो हम देखते हैं QSAR क्या होता है। तो कोई नाम से ही पता चल जाएगा कि quantitative structure activity relationship between the structural property. देखो क्या काम है इसका, QSAR क्या काम है, ये drugs designing में हेल्प करता है, ठीक है। आप drug designing क्या होती है, ड्रग्स तो जानते हैं ना, ड्रग्स क्या होते हैं, जो केमिकल होते हैं, केमिकल कंपाउंड्स कह लो, और जो कि हमारी एक्टिव, जो हमारे अगर, अगर हमारी बॉडी में अगर वो जाएँगे तो क्या नाम है, कुछ स्ट्रक्चरलिटी चेंज करते हैं, कुछ बायोलॉजिकली एक्टिविटी को चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो वही कहानी है। तो यहाँ पर हम QSAR क्या होता है, QSAR में हम क्या है ना, ये है क्या क्वांटिटेटिव स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। मान के चलो एक, एक ड्रग्स है, ठीक है ना, अगर हम कोई ड्रग्स को अगर हम थोड़ा सा चेंज कर दें, उसकी स्ट्रक्चरलिटी को अगर हम मान के चलो एक मॉलिक्यूल है, ड्रग की तरह काम कर रहा है वो, ठीक है, उसके स्ट्रक्चर को पूरी तरह से हम अगर समझ लें पहले तो, तो हम अगर ज़रा सा कुछ चेंज करेंगे तो हो सकता है मे बी बायोलॉजिकली एक्टिविटीज भी चेंज हो जाए ना, है ना, वो कुछ और मॉलिक्यूल से बाइंड करने लगे, ठीक है, या मान के चलो थोड़ा सा कुछ और चेंज कर दिया, है ना, तो कुछ हो सकता है मे बी बायोलॉजिकल एक्टिविटी कुछ और अलग चेंज हो जाए, है ना। तो उसके हम यही समझना है कि हम कोई भी मॉलिक्यूल की ड्रग की अगर हम केमिकली या मान के जो पूरी स्ट्रक्चर अगर हम उसको समझ लें तो हम उसका यूज कर लेंगे और drug designing में। तो यही हमें बताता है QSAR। तो QSAR का रोल यहाँ पर यही है कि it is the quantitative structure activity relationship between the structural property of chemical compound and the biological activity. मतलब कि हमें रिलेशनशिप निकालनी है हमें यहाँ पर कि स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी ऑफ केमिकल अगर ड्रग्स की चेंज हो जाएगी तो उसकी बायोलॉजिकल एक्टिविटी में भी चेंज हो जाएगी, तो हमें उसको समझना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि QSAR modelling essential for drug designing. मैंने बता दिया क्योंकि हमें drug designing करने के लिए हमें QSAR का रोल हम यूज करना ही करना है, क्योंकि और भी मेथड है लेकिन हम यहाँ पर QSAR की बात करने जा रहे हैं, ठीक है। कहता है it is a based on the principle that variation in structural property causing a different biological activity. मैंने आपको बता भी दिया, अच्छे से समझा दिया है कि अगर कोई भी वेरिएशन हो जाती है स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी ऑफ ड्रग तो क्या नाम है वो बायोलॉजिकली एक्टिविटी डिफरेंट हो जाएगी उसकी। तो यही बताना चाह रहा है QSAR। तो हम QSAR का यूज यहीं पर कर रहे हैं कि अगर हम इसमें थोड़ा सा स्ट्रक्चर को चेंज कर दिया ड्रग्स का तो उसकी बायोलॉजिकल एक्टिविटी चेंज हो जाएगी। ये पता कैसे लगाएँगे, ये पता लगाएँगे हम QSAR से, ठीक है। आगे बोलता हूँ, ठीक है। कहता है कि हाँ QSAR modelling help prioritize, prioritize a large number of chemical in term of their desired biological activity as in a silico, meth-, uh, silico methodology and as a result of significantly reducing the number of candidate chemical to be tested with a in vivo experiment. देखो क्या बतला है, कहता है कि जो QSAR modelling जो होती है हमें, इसमें क्या होते हैं, हम एक डिजायर मॉलिक्यूल के, मान के चलो मॉलिक्यूल है, ड्रग है, तो उसके हम स्ट्रक्चर को समझ के, उसकी एक्टिविटी को समझा कर हम क्या नाम है इन सिलिको मतलब कंप्यूटर्स का यूज करके हम उसको इंसर्ट कर देंगे। और मान के चलो सपोज करो मेरे पास कोई ड्रग है, मॉलिक्यूल है, उसकी हम स्ट्रक्चरलिटी को समझ लें, ठीक है, और क्या नाम कंप्यूटर्स में डाल दें। जब हम दोबारा जब हम ड्रग्स बनाएँगे तो हमें डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर मालूम होंगे कि अच्छा ये चेंज करने से मुझे क्या मालूम चल जाएगा कि भैया ये चेंज हुआ तो मतलब कि इसकी फंक्शनैलिटी किसी दूसरे प्रोटीन से आके बाइंड कर जाएगी। तो ये सब कुछ क्या है, ये हम लोग खुद नहीं करते, क्या ये क्या होता है कंप्यूटर बेस्ड पूरी मेथड होता है, यही बताना चाह रहा है पूरी लाइन है, ठीक है। आगे बोलता है मशीन लर्निंग अप्रोच, आगे देखते हैं क्या बोलता है ये। आगे कहता है, आगे कहता है ये कि machine learning approach have been applied to QSAR prediction. मैंने आपको बता भी दिया कि यहाँ पर हम कैम मशीन्स का यूज करते हैं, ये हम लोग नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो मैथमेटिकली कह लो या मान के चलो स्ट्रक्चरलिटी या जो भी हमें प्रोटीन की समझनी है या ड्रग्स की समझनी है वो हम खुद नहीं ड्रॉ करके समझ सकते हैं। ये हम यहाँ पर कंप्यूटर्स का यूज करते हैं, मशीन लर्निंग अप्रोचेस होती हैं यहाँ पर, डिफरेंट डिफरेंट टूल्स होते हैं यहाँ पर हम यूज करते हैं जिससे कि हमें ये समझ सकें कि हाँ, क्या नाम QSAR प्रोडक्शन कर सकें, ठीक है। आगे बोलता है QSAR analysis is a ligand based drug designing. Main important चीज यहाँ पर अब शुरू हुई है कि कहता है QSAR क्या होता है, लिगेंड बेस्ड। आप मैं आपको कैसे बताऊं मैं लिगेंड बेस्ड क्या होता है, तो सपोज करो मैं आपको समझाता हूँ ऐसे करके, ठीक है। सपोज करो ये मेरा, हाँ, सपोज मेरा ये ड्रग है ना, ड्रग है। अब हम जानते हैं कि अगर कोई भी मॉलिक्यूल अगर कोई बाइंड करता है ना, उसको कुछ ना कुछ चाहिए होता है जिससे कि वो एक्टिव बन जाए ना। स्टार्टिंग में इनएक्टिव रहता है, बाद में वो एक्टिव होता है कि जब तक कि वो किसी भी केमिकल से या मान के चलो को फैक्टर को एंजाइम जानते हैं प्रोटीन्स में वो बाइंड कर। यहाँ पर यहाँ ड्रग्स के लिए हमें लिगेंड की जरूरत पड़ती है, लिगेंड बाइंड हो गया, ये एक्टिव बन गया है ना। तो यही बता रहा है कि मतलब कि जो QSAR मॉडल जो होता है ना, ये क्या होता है, ये ligand based drug designing method होता है। इसमें हम क्या करते हैं, बेसिकली हम ड्रग्स और लिगेंड की रिलेशनशिप समझते हैं और उसके बेस पर हम ड्रग डिजाइन करते हैं। आगे बोलता है कि जो ड्रग designing होती है वो कम से कम 50 साल पहले बनाई गई थी, जो कि इसमें इन्वॉल्वमेंट कौन था, कौन था इसमें था हेंश एंड फुजिटा, जो कि बनी थी उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी फोर में बनी थी। ये क्या बना था, QSAR मेथड बना था, जो कि अब हम ड्रग designing में बहुत इंटेंसिवली यूज कर रहे हैं। लेकिन कहानी यहाँ पर यह है ना, आज के टाइम क्या, पहले ज़माने में क्या होता है, जब स्टार्टिंग हुई थी QSAR बना था, तो QSAR में क्या करते थे हम कि QSAR modelling was a limited to the small series of cogenetic compound. अब मेन इंपॉर्टेंट यहाँ से वर्ड आता है कोजेनेटिक, कोजेनेटिक कंपाउंड क्या होते हैं। देखो हम अगर हम कोई भी मान के चलो प्लांट्स लेते हैं, कोई छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, कोई प्लांट सपोज करो टोबैको प्लांट लेते हैं। टोबैको प्लांट में क्या होता है, एल्कोलाइड होता है ना। एल्कोलाइड टोबैको प्लांट में मतलब कि हमारा स्पेसिफिक जीनस होगी, कोजेनिक मतलब कोजेनेरिक मतलब कि जीनस से रिलेटेड है ना, तो इसकी एक स्पेसिफिक जीनस होगी ना, जीनस में ही वो पर्टिकुलर कंपाउंड प्रोड्यूस होता है।
तो पहले ज़माने में क्या हुआ करता था कि सपोज करो कि मुझे अगर सपोज करो मुझे आ, मुझे कोई ड्रग चाहिए, सपोज मैं फिर से एग्जांपल लेता हूँ, एल्कोलॉइड का ले लेता हूँ एग्जांपल। तो एल्कोलॉइड कहाँ मिलेगा? ये हमें मिलेगा, ये एल्कोलॉइड फैमिली मान के चलो, या मान के चलो जैसे कि टोबैको हो गया, या और भी केमिकल कुछ फैमिलीज होती हैं जीने से रिलेटेड होंगी जो कि पर्टिकुलर एल्कोलाइड प्रोड्यूस करती है ना। तो हर एक केमिकल्स क्या होता है, जैसे कि अब मान के चलो जैसे कोई फैमिली है, फैमिली कुछ केमिकल कैरेक्टर्स होते हैं जो कि वो प्रोड्यूस जो कि प्रोड्यूस करती है। तो उसके बेस पे हम पहले क्यू एस आर का क्यू एस आर को समझते थे, लेकिन आज के ज़माने में क्या कहानी है, हम अपने आप को चेंज कर लिए हैं, हमने क्यू एस आर को बहुत डेवलप कर दिया है। कैसे क्या करते हैं कि अब क्या यहाँ पर है, सपोज करो मैंने अब एल्कोलाइड लिया, मैंने बताया कि टोबैको से मैंने एल्कोलाइड ले लिया, टोबैको मतलब कि आ, हाँ टोबैको हम जानते हैं अच्छे तरीके से। तो आज के ज़माने में क्यू एस आर क्या मॉडलिंग होती है कि क्यू एस आर में modelling has been grown diversify and evolve modelling and virtual screening of the various large data. देखो क्या बात है, मैंने ड्रग्स बनानी है तो आज के ज़माने में क्या हमें virtual screening diversify, suppose alkaloid है, अल्कोल सपोज अब हम एल्कोलाइड ही नहीं है कि हम ड्रग्स को यूज कर सकते हैं, हम we can use a different type of drugs in making a different हाँ डिफरेंट बायोलॉजिकल एक्टिविटी। तो हम यहाँ पर क्या हम डाइवर्स हमने कर दिया है क्यू एस आर मॉडलिंग को, और इसके बेसिस पे हम जहाँ ड्रग designing कर रहे हैं। और आज के ज़माने में क्या हम we have a large data set comparison thousand diverse chemical structure. आज के ज़माने में, आज के टाइम के हमारे पास काफ़ी केमिकल स्ट्रक्चर, डाइवर्स स्ट्रक्चर है जो कि हमें हेल्प कर, कर रहे हैं drug designing में। ठीक है, अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगता है तो आप लाइक करिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.